हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sanjay technical at the rate twenty one में। आज की इस वीडियो में हम पुनः कुछ MCQs क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। हमने MCQs की एक सीरीज चलाई है जिसमें हम डेली जो है चैप्टर वाइज MCQs क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो ये सीरीज आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि एशियन की बुक के MCQs हम इस सीरीज में डिस्कस कर रहे हैं और एशियन की बुक के जितने भी MCQs हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि इस बुक से प्रीवियस ईयर एग्जाम में कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, और कल ही हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था ट्रेमल वाला, तो क्वेश्चन आपके डीएमआरसी के एग्जाम 2020 में जो एग्जाम हुआ था उसमें क्वेश्चन पूछा गया था और बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम में भी बहुत सारे क्वेश्चन आपको इस बुक से देखने को मिलेंगे। तो ये सीरीज आप लोग के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। कंप्लीट सीरीज को देखिएगा ताकि आपको आने वाला कोई भी टेक्निकल एग्जाम है तो उसमें आप अच्छा स्कोर कर सकें और जो है आपकी सिलेक्शन पक्की हो सके। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वह है, एक प्रकार के रिंच में जॉ को नट के साइज के अनुसार एक स्क्रू की सहायता से समानांतर में खोला जाता है, यह होते हैं। यानी कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि वो किस कौन सा जो है आपका रिंच है जिसमें हम उसके जो जबड़े होते हैं उसको स्क्रू की सहायता से नट के साइज के अनुसार उसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो याद रखिएगा जो मंकी रिंच होता है इसमें ये फैसिलिटीज़ होती है कि हम उसके नट जबड़े को यानी कि जॉ को नट के साइज़ के हिसाब से हम उसको एडजस्ट कर सकते कर सकें। उसमें क्या होता है, स्क्रू की मदद से हम उसको क्या कर सकते हैं, उसके जबड़े को एडजस्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का जो आपका आंसर हो जाए वो सेकंड सही हो जाएगा, मंकी रिंच। ठीक है, तो याद रखिएगा मंकी रिंच इसमें राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया सेकंड नंबर का, निम्नलिखित में से किस प्रकार के हैमर का प्रयोग रिबिट की शैंक को फैलाकर हेड का आकार बनाने के लिए किया जाता है। तो याद रखिएगा रिबिट के हेड को बनाने के लिए हम बाल पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। यह क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि रिबिटिंग में किस हैमर का प्रयोग करते हैं, तो याद रखिएगा बाल पिन हैमर का प्रयोग हम करते हैं। ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बाल पिन हैमर से एक और क्वेश्चन आपसे पूछता है एग्जाम में कि मार्किंग के लिए किस हैमर का प्रयोग करते हैं, तो याद रखिएगा मार्किंग पर्पज़ के लिए हम 250 ग्राम का जो हैमर होता है बाल पिन हैमर, उसी का हम प्रयोग करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। ठीक है, और एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है जैसे कि सॉफ्ट हैमर है तो फिनिशिंग कार्यों के लिए हम सॉफ्ट हैमर का प्रयोग करते हैं, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन सेकंड ऑप्शन का आपका जो राइट आंसर वो आपका फर्स्ट है बाल पिन हैमर। ठीक है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे थर्ड नंबर पूछा गया है, थर्ड नंबर क्वेश्चन है, एक 500 ग्राम भार वाले हैमर के लिए हैंडल की लगभग लंबाई कितनी होनी चाहिए? यानी कि अगर कोई आपका हैमर है जो कि 500 ग्राम का है तो उसके लिए हैंडल की उसकी लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो याद रखिएगा 500 ग्राम हैमर के लिए हैंडल के लिए जो लंबाई होनी चाहिए वो 325 यानी कि 325 मिलीमीटर तक की होनी चाहिए। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे फोर्थ नंबर पूछा गया है और आई थिंक क्वेश्चन में इसमें थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है, राजा वाइस नहीं है, ये है बेंच वाइस। ठीक है, बेंच वाइस के हैंडल की लंबाई के बारे में पूछा गया है कि यह कितनी होती है। तो याद रखिएगा बेंच वाइस की जो हैंडल की लंबाई होती है वह वाइस की नॉमिनल साइज का ढाई गुना होती है। तो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वाइस के नॉमिनल साइज का ढाई गुना, ये बेंच हो जाएगा। ठीक है, इसको याद रखिएगा ये बेंच वाइस है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे फाइव नंबर क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा गया है, सामान्य कार्य के लिए किसी बेंच वाइस को कितनी ऊंचाई पर फिट किया जाता है? तो याद रखिएगा नॉर्मल कार्य के लिए हम यानी कि जनरल वर्क के लिए हम जो बेंच की जो ऊंचाई होती है वह 106 सेंटीमीटर यानी कि 106 सेंटीमीटर की हाइट पे उसको हम क्या करते हैं, फिक्स करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे इसको याद रखना है। और भी इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछता है, थोड़ा सा ऑप्शन उसको चेंज कर सकता है। तो याद रखिएगा जो वर्कर होते हैं उसकी केहूनी की हाइट के बराबर में आपकी बेंच की बेंच वाइज जो होती है वो फिक्स की जाती है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है सिक्स नंबर का, वाइस क्लैंप का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो याद रखिएगा जो बेंच वाइस में वाइस क्लैंप के प्रयोग किए जाते हैं वो आपके जाब की फिनिश की हुई सरफेस को बचाने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, जाब की फिनिश की हुई सरफेस को बचाने के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे है seven number question. Seven number question है, वाइस का मूवेबल जा स्पिंडल को घुमाने पर भी नहीं चलता है, इसका कारण क्या है? तो याद रखिएगा स्पिंडल की पीठ अगर पिन टूट जाती है तो इस प्रकार के डिफेक्ट आपको जो है बेंच वाइस में देखने को मिलेंगे, यानी कि स्पिंडल को घुमाने पर भी आपका मूवेबल जाल वर्क नहीं करेगा, वो मूव नहीं करेगा। तो स्पिंडल की अगर पिन टूटी जाए तब इस प्रकार का डिफेक्ट होता है। ठीक है, तो आपको याद रखना है, सेकंड ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर का, क्रॉस पिन हैमर की पिन होती है। तो याद रखिएगा क्रॉस पिन हैमर की जो पिन होती है वो हैंडल के क्रॉस में होती है। थर्ड ऑप्शन आप इसमें सही हो जाएगा, हैंडल के क्रॉस में। और स्ट्रेट पिन की जो हैमर हो, पिन की जो हैमर होती है और जो पिन का हैमर होता है, ठीक है, उसकी जो हैमर हैंडल होती है वो पिन के सीध में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन नंबर, वही पूछा गया है, स्ट्रेट पिन हैमर की पिन होती है तो हैंडल के सीध में होती है। आप इसको याद रखिएगा, सेकेंड ऑप्शन में सही हो जाएगा, हैंडल के सीध में। ठीक है, तो जैसा नाम इसका वैसा ही इसमें हैंडल का प्रकार होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है टेन नंबर का। टेन नंबर क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, बेंच वाइस को पैरेलल जा वाइस भी कहते हैं क्योंकि, तो याद रखिएगा बेंच वाइस का बेंच वाइस को हम पैरेलल जा वाइस भी कहते हैं क्योंकि इसका मूवेबल जा होता है फिक्स जाके समानांतर में मूव करता है। तो इसमें आपका टेन का जो फोर्थ ऑप्शन है यही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और बाकी आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मैं सब आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, ठीक है। और आने वाले समय में मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी चीज़ें करने वाला हूँ Fitter Trade के लिए, ताकि आपको आने वाले एग्जाम में आपको उसका बेनिफिट मिल सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके इलेवन नंबर का, वाइस की जा प्लेटों की धातु होती है। तो याद रखिएगा जो वाइस की जा प्लेट होती है ये आपके टूल स्टील के बनाए जाते हैं, ठीक है। तो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, तो यह पूछा भी गया है कई सारे एग्जाम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ट्वेल्व नंबर पूछा गया है, वाइस के बॉक्स नट की धातु होती है। तो ये तो आपको पता होगा कि वाइस का जो बॉक्स नट होता है वो फास्फोरस ब्रॉन्ज के बनाया जाता है और बॉडी जो होती है आपके कास्ट आयरन की बनाई जाती है, ठीक है। जबकि जबड़े इसके टूल स्टील के बनाए जाते हैं और हैंडल और स्पिंडल जो होता है आपके माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। तो ये सभी सभी पार्ट्स और उसके मटेरियल को आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका thirteen number, thirteen number question पूछा गया है, पिन वाइज का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा पिन वाइज का प्रयोग जो है पिन को पकड़ने के लिए हम करते हैं, ठीक है, क्योंकि वाइस को वाइस का प्रयोग ही क्या किस लिए होता है, तो पकड़ने के लिए, पिन को फिक्स करने के लिए नहीं। ये आपका गलत आंसर है, पिन को पकड़ने के लिए हम पिन वाइज का प्रयोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टीन नंबर का, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, हैंड वाइज का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा हैंड वाइज का जो प्रयोग किया जाता है वो नट और बोल्ट को, सॉरी जाबों को पकड़ने के लिए, छोटे छोटे कार्य पकड़ने के लिए हम, यानी छोटे वर्क पीस को पकड़ने के लिए हम हैंड वाइज का प्रयोग करते हैं। तो इसमें हैंड वाइज आपका राइट आंसर है, ठीक है। और इसमें से आपसे क्वेश्चन आपसे पूछता है कि विंग विंग नट का प्रयोग किस वाइस में किया जाता है। तो याद रखिएगा हैंड वाइस में हम विंग नट का प्रयोग करते हैं, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है आपका फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बेंच वाइस की स्पिंडल की धातु होती है। तो बेंच वाइस की स्पिंडल की धातु, सॉरी ये क्वेश्चन आई थिंक गलत हो गया है। बेंच वाइस की स्पिंडल की जो धातु होती है वो आपकी माइल्ड स्टील की होती है। ये क्वेश्चन आपके गलत लग गए हैं, ऑप्शन आपके गलत लगे हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो होती है आपके माइल्ड स्टील की बनी होती है बेंच वाइस की, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, माइल्ड स्टील इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। बेंच वाइस की स्पिंडल जो होती है, स्पिंडल और हैंडल ये आपके माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं। बॉडी आपके कास्ट आयरन और जो जबड़ा होता है वो आपका टूल स्टील और जो उसकी जो नट होती है वो आपके फास्फोरस ब्रॉन्ज की बनाई जाती है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके वाइस के अलग अलग पार्ट्स के मटेरियल अलग अलग होते हैं, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हमने फिफ्टीन क्वेश्चन रखे हैं और इस इस टॉपिक में फिफ्टीन ही क्वेश्चन थे हैंड वाइस में, ठीक है, सॉरी हैंड टूल्स में। तो वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं आपसे पुनः रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।